धेर सारे काम कियें आपके बेटे ने हर्याना के लाल केजरीवाल ने अब मैं आपसे पूछती हूँ कोई और पार्टी है जिसने सरकारी स्कूल अच्छे किये हो कोई और पार्टी है जिसने अस्पदाल अच्छे किये हो हो महला क्लीनिक खोले हो कोई और पार्टी है जिसने बिजली फ्री कियो जहां 24 घंडे बिजली आती हो कि यह सब यह सब काम देश में सिर्फ एक ही शक्स कर सकता है आपका हर्याना कालाल केज्री वाल और इसलिए और इसलिए मोधी जी केज्री वाल से जलते हैं उनसे यह सब काम नहीं होते अस्पताल बिजली सिक्षा यह सब काम उनसे नहीं होते इसी वज़े से उनके यह सब काम रोखने के लिए उन्होंने फरजी केस बनाया और आपके बेटे को जेल में डाल दिया कहते हैं केज्री वाल चोर है मैं कहते हूं मोधी जी अगर केज्री वाल चोर है तो दुनिया में कोई मांदार नहीं है आपके बेटे को मोधी जी ने जेल में डाला हर्याना के लाल को जेल में डाला है मोधी जी ने हर्याना को ललका रहा है कि मैंने आपके बेटे को जेल में डाल दिया अब कर लो जो करना है मैं भी हर्याना की भव हुई मैं आपसे पूछना चाहती हूँ आप सब चुप चाप ये सहते रहेंगे देखते रहेंगे आपके बेटे को जेल में डाल दिया आपका बेटा केजरिवाल शेर है वो मोदी जी के सामने जुकने वाला नहीं है मोदी जी गुजरात से 2014 में जब प्रधान मंत्री बने पूरे गुजरात ने उनका समर्दन किया साथ दिया गुजरात से सारी सीटे बीजेपी को दे दी आपके बेटे ने हर्याना का नाम पूरे देश और दुनिया में रोशन किया है आप अपने बेटे का साथ नहीं देंगे आप जुकचा बैठे रहेंगे अभी अभी विधान सबा चुनाव आ रहे हैं बीजेपी को एक वोट में जाना चाहिए नहीं जाएगा सत्यखक्रत्त तसक्ति बेबाद् झाल